गाइस आज मैं एक ऐसा प्रोडक्ट लाया हूँ जो कि मेरे ख्याल से one of the most important product होता है घर के लिए। और वो प्रोडक्ट क्या है मैं ब्लॉग कंटिन्यू करता हूँ, फिर आपको बताता हूँ। Hey guys, hello everyone, my name is Mayur और आप देख रहे हैं touch power vlog. So guys आज मैं एक ऐसा प्रोडक्ट लाया हूँ जो कि मेरे ख्याल से one of the most important product होता है घर में। अगर आपके घर में 100% में से 1% की कमी होगी तो वो मेरे ख्याल से इस मशीन की होगी, क्योंकि ये मशीन भी अपने घर में ज़रूरी है। जिस तरह से आप मिक्सर फ्रिज वगैरह रखते हो, सो उसी तरह इस मशीन की भी ज़रूरत है, क्योंकि अगर आप अपना घर अपने हिसाब से सजाना चाहते हो तो आपको ये मशीन ऑब्वियसली ज़रूरी है। तो अगर आपको अपने घर पे कुछ भी चीज़ लगानी है, कुछ भी चीज़ अगर फिक्स करनी है, तो मेरे ख्याल से आपको ये मशीन की ज़रूरत होगी। क्योंकि आपको समझो आप घर पे कुछ फ्रेम्स वगैरह लगा रहे हो, कुछ ड्राइंग्स वगैरह लगा रहे हो और कुछ क्लॉक वगैरह लगा रहे हो, तो मेरे ख्याल से ये मशीन ज़रूरी है। क्योंकि बिना होल किए आप कैसे लगाओगे? सीधी सी बात है कि आप बुलाओगे इलेक्ट्रिशियन को और वो आपसे कुछ चार्ज करेगा एक दो होल के, तो वो मालूम है मुझे चीप प्राइस नहीं होने वाली, वो कुछ होने का 200-500 रुपये तो वो लेगा ही लेगा। सो क्यों ना हम थोड़े से और पैसे डाल के हम ये चीज़ ही ले लें, ये प्रोडक्ट ही ले लें, जो कि मेरे ख्याल से ये आपके घर पे होना भी चाहिए वैसे। सो आज हम इस प्रोडक्ट के बारे में बात करेंगे, इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और इसका VOLT वगैरह स्पेसिफिकेशन वगैरह जानेंगे, इसकी प्लस पॉइंट माइनस पॉइंट, इसके एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस, ये आपको कहाँ से परचेस करना है, प्राइस वगैरह मैं सब कुछ इस वीडियो में डिटेल्स के साथ बताऊंगा। सो वीडियो को आप जिस तरह अभी देख रहे हो उसी तरह आप एंड तक वीडियो को देखो। सो I hope कि आपको वीडियो पसंद आए। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब, वीडियो को कर दो लाइक और अनबॉक्सिंग करना शुरू करते हैं।
सो गाइस, जैसे कि मैं अभी आपको प्रोडक्ट दिखाता हूँ, आपको उस प्रोडक्ट का फुल रिव्यू इसमें देता हूँ। बहुत ही अच्छी तरह से मैं अपना 100% दूंगा आप ताकि समझ सकते हो अच्छे से। और ये इस तरह से कुछ इसका बॉक्स आएगा, आपको देखने मिलेगा। और जो है ज़्यादा हाईलाइट लगती होगी तो ब्रांडिंग, तो यहाँ पर देख सकते हो आप हॉर्स किंग की ब्रांडिंग दी गई है और यहाँ पर रजिस्टर्ड कंपनी है। और हॉर्स किंग गाइस एक बात बताता हूँ कि हॉर्स किंग पुरानी ब्रांड है और अभी जो है मार्केट में डिमांड इसकी कम हो गई है, क्योंकि इसको बीट करने के लिए भी और भी मार्केट में अच्छी अच्छी कंपनी आ गई है। तो मेरे ख्याल से पुरानी ब्रांड है तो इस पर लोगों को ज़्यादा भरोसा होगा। और यहाँ पर इंडस्ट्री लेवल दिया गया है। और यहाँ पर हाँ, आप जैसे कि देख रहे हो यहाँ पर पावरफुल स्ट्रॉन्ग लिखा हुआ है यहाँ पर।
और जैसे कि आप इस तरह से ड्रिल मशीन आप जैसे बॉक्स पे देख रहे हो तो उसी तरह ड्रिल मशीन अंदर भी है। तो मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। और सबसे पहले हम इसके इंस्ट्रक्शन स्पेसिफिकेशन जान जाते हैं। और यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक ड्रिल लिखा हुआ है और यहाँ पर आप देख सकते हो किसका टूल है, पावर टूल्स है। और यहाँ पर HK 2310 लिखा होगा। HK तो मतलब हॉर्स किंग होता है और 2310 मतलब इस मॉडल को 2310 के नाम से जाना जाता है। अब चाहे कोई भी ब्रांड लो उसमें सब में आपको 2310 ही देखने मिलेगा। और यहाँ पर हॉर्स के सिंबल मिलेगा। और फिर हम बात करते हैं इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो यहाँ पर आपको देखने मिलेगा, यहाँ पर 450 वाल्ट, मतलब जो इसके अंदर इनपुट VOLT लगता है वो है 450 VOLT. और जो एक्सटर्नल मतलब जितना एब्जॉर्ब करके बाहर VOLT देता है तो वो है 220 VOLT. और यहाँ पर RPM दिया गया है, आप देख सकते हो 2800 RPM की मशीन है और 2800 की। और फिर आपको यहाँ पर वेट दिया है मशीन का 1 किलो 22 ग्राम। सो यहाँ पर वेट भी यहाँ पर दिया है। और इसके अंदर वायर कितना कंपनी के तरफ से आता है, यहाँ पर 2 मीटर वायर कंपनी की तरफ से आता है। और यहाँ पर ये चक का फ़ोटो दिया है। तो चक का फ़ोटो इसलिए दिया है ताकि इसका जो चक है वो 10 mm का चक है, मतलब इसके अंदर इस चक के अंदर लास्ट टू लास्ट 10 mm का बीट इसके अंदर सेट होगा। सो इसलिए यहाँ पर चक का फ़ोटो दिया है। और अभी हम मशीन को खोलते। सो कुछ इस तरह से आपको सबसे पहले मशीन देखने मिलेगी। सो यहाँ पर मशीन देखने मिलेगी इस तरह से। सो और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या कंपनी देती है। सो तब तक के लिए इसको साइड में मैं रखता हूँ। और फिर यहाँ पर आपको बॉक्स के अंदर ये सब प्लास्टिक के थैली वगैरह दिखेंगे। और यहाँ पर ये ऑपरेशन इंस्ट्रक्शन बुक्स दिया गया है जो कि प्लैनेट पावर मैनुअल मशीन है ये। तो जो भी आपको पढ़ना है तो आप वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हो। यहाँ पर ये मशीन सब बनाता है हॉर्स किंग। यहाँ पर हॉर्स किंग का ब्रांडिंग नहीं है क्योंकि ये जो प्रोडक्ट है वो चाइना का प्रोडक्ट है। सो सीधी सी बात है कि इंडिया में इतने कॉम्पैक्ट प्रोडक्ट आपको कैसे किधर मिलेगा। तो ये ऑब्वियसली सब चाइना से ही प्रोडक्ट आता है, चाहे आप कोई भी प्रोडक्ट लो। सो इसको भी साइड में रखते हैं। और इसके अंदर एक जो मेन थिंग वो इसकी चाबी, यहाँ पर 10 mm के चक की चाबी आपको देखने मिलेगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पर, ये देखो गाइस।
सो अब बात करते हैं मशीन की। बॉक्स रखता हूँ साइड में और अब बात करते हैं मशीन की। सो गाइस देखो, सबसे पहली बात, मशीन इस तरह से कुछ आपको आएगी। यहाँ पर कलर कॉम्बिनेशन की बात करें तो ऑरेंज और मेटलिक अच्छा लगता है, वाइट। सो ये बात सही है, बट आपको इसमें अब चक मिलेगा। ये चक किस मशीन में ऐसा खुला हुआ भी आता है। ये चक है आपका इसका मशीन का। और चक में दिखाता हूँ आपको क्या क्या लिखा हुआ है। तो यहाँ पर आप जैसे देख सकते हो, इसमें 1.5 mm और मैक्सिमम 10 mm तक इसमें बीट लगता है। 38 मतलब 38 का जो इसका थ्रेड है वो है, ये 38 का थ्रेड है इसका। और मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि यहाँ पर 24 UNF मतलब वो इसका अटैचमेंट जो है इसके अंदर जो लगता है वो है 24 UNF। और भी कुछ इसके बारे में जानना है तो मैं उसके लिए वीडियो सोचूंगा, बनाऊंगा। आप कमेंट करो कि आपको किस पे वीडियो चाहिए। और ये चक मैं आपको बताता हूँ किस तरह लगाना है आपको मशीन में। अगर कोई बाई चांस मशीन में ऐसा चक आपको अलग से देते तो किस तरह लगाना है, मैं उसके लिए भी आपको इस वीडियो में बता देता हूँ। तो यहाँ पर देखो ये चक है, इसको इस तरह इसमें फिट करना है और आपको इस चक को टाइट करना है। तो टाइट आप इस तरह से घुमाओगे तो टाइट होएगा। तो ये टाइट हो गया। और जब आप मशीन चलाओगे और इसको रोकोगे तब तो ये और टाइट हो जाएगा। और यहाँ पर इसके मशीन के ऊपर भी आपको हॉर्स किंग की ब्रांडिंग देखने मिलेगी, जो कि मेरे ख्याल से थोड़ी हाईलाइट नहीं हो रही होगी कैमरे में, क्योंकि गाइस मैं सोचता हूँ कि इस मशीन की जो ब्रांडिंग है ये मेरे ख्याल से अगर स्टिकर में किया होता तो और भी अच्छा होता, या फिर इस ब्रांडिंग को ब्लैक में किया रहता तो और मेरे ख्याल से मस्त होता था। यहाँ पर हॉर्स किंग की ब्रांडिंग आपको नज़र आती होगी। तो मेरे ख्याल से ये हॉर्स किंग जो है वो ब्लैक में लिखा होना चाहिए था, या फिर स्टिकर ही दे दिया रहता। और यहाँ पर भी आपको थोड़े बहुत इसके वोल्टेज वगैरह मालूम पड़ेगा। इलेक्ट्रॉनिक ड्रिल लिखा हुआ है यहाँ पर, 10 mm ये जो है वोल्टेज वगैरह इसमें सब दिया गया है, RPM वगैरह, इलेक्ट्रॉनिक ड्रिल दिया गया होगा लिखा हुआ। और इसके अंदर जो है वो आर्मेचर है, और ये जो गैप दिया है वो एयर विंड्स के लिए दिया गया है, ताकि इसके अंदर की जो हवा है वो बाहर आ सके और मशीन की जो अंदर मोटर है वो कूल रह सके। और गाइस मैं एक और बात बताता हूँ, इस मशीन की मुझे एक चीज़ पसंद नहीं आई, जो कि इसका कलर कॉम्बिनेशन, इसकी ग्राफिक्स की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर ग्राफिक्स की डिज़ाइन दी गई है आपको।
यहाँ पर आपको डिज़ाइन दी गई रहेगी जो कि प्लास्टिक के अंदर ही ये डिज़ाइन बनाई गई है। मेरे ख्याल से ये डिज़ाइन अगर ब्लैक में बनाई होती तो मेरे ख्याल से और नेक्स्ट लेवल लगता था। सो मैं इस मशीन को इस डिज़ाइन की वजह से मैं आप 10 आउट ऑफ 9 दूंगा, क्योंकि इसका डिज़ाइन भी मेरे को थोड़ा पसंद नहीं आया। तो इसका जो प्लास्टिक है वो भी बहुत हार्ड है, मतलब बहुत ही अच्छा है। और इसका जो ये मेटल है ये प्योर मेटल है। यहाँ पर आपको 3 स्क्रू देखने मिलेंगे। इसके स्विच के बारे में बता रहा हूँ, ये देखो इसका स्विच है और ये इसका लॉक बटन है, ताकि आपकी मशीन जो है वो कंटिन्यूटली स्टार्ट रहे। सो इसके लिए लॉक बटन है, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ। ये इसका स्विच, इसको और इस तरह इसको दबा के रखना है और इस लॉक बटन को अंदर प्रेस करना है लाइक this. सो इस तरह आपको इसको अंदर प्रेस करना और फिर वापस से आपको मैनुअल करना है। तो इस तरह आप इसको दबा के इसको दबाओ, ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगी। वैसे तो बहुत सारी ब्रांड की आती है, प्लेनेट पावर आता है, टॉप लाइन आता है। सो मेरे ख्याल से हॉर्स किंग पुराना ब्रांड है तो मेरे ख्याल से अच्छा रहेगा। और ये पूरी प्योर 100% कॉपर वाइंडिंग मशीन है, मतलब इसके कॉइल और आर्मेचर दोनों ही कॉपर वाइंडिंग है। और ऑनलाइन आप लेते हो तो गलती कर रहे हो, क्योंकि गाइस ऑनलाइन में आपको कॉपर वाइंडिंग नहीं मिलती। मार्केट में घूमोगे तो आपको ब्रांड के भी मालूम पड़ेगा। अगर आप ऑनलाइन मंगाओगे तो आपको ब्रांड के मालूम ही नहीं पड़ेगा कौन सी ब्रांड की लेनी चाहिए, क्या है क्या नहीं। सो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि आप ऑनलाइन से अगर ये सब इलेक्ट्रॉनिक टूल लेते हो तो आप बहुत गलत करते हो, क्योंकि ऑनलाइन में आपको क्या है वारंटी गारंटी मिलती है, बट वो टाइम चले जाता है और जो आपका काम है वो रुक जाता है, लेने में भी बहुत टाइम लगाते हैं। और ऑनलाइन में आपको जो मशीन मिलेगी तो वो आपको एल्यूमिनियम वाइंडिंग मिलेगी 100%, क्योंकि ऑब्वियसली इतना मतलब सस्ता मशीन आपको एक्सपेंसिव करके देते। जैसे कि आप अभी यही मशीन लेने जाओगे तो आपको मैं प्राइस बताता हूँ, तो ये मशीन 900 तक आती है और अगर आप ऑनलाइन लेने जाओगे तो वो मशीन बहुत सस्ती होती है गाइस। 600 अराउंड मशीन आती है एल्यूमिनियम वाइंडिंग वाली, और वो आप तक पहुंचती है 1500, 1000। सो ये वेस्ट ऑफ मनी है ना गाइस, क्योंकि देखो अगर वही चीज़ अगर आप जाओगे, आप इस तरह बॉडी को हाथ लगा के देखोगे तो आपको मतलब समझ आएगा कि मशीन की क्वालिटी कैसी है, इसके प्लास्टिक कैसा है, इसका मेटल कैसा है। सो यही सब आप देख के फिर आप मशीन लोगे। और ऑनलाइन पे तो क्या आप फ़ोटो देख रहे हो, मशीन अच्छी दिख रही है ऑनलाइन में और आप परचेस कर दिया, आपके घर पे मशीन आएगी तब कुछ डिफेक्टिव पार्ट्स रह गए। यही आप गलत करते हो, ऑनलाइन से मंगाने नहीं चाहिए, खास करके इलेक्ट्रॉनिक चीज़ मंगाओ, कपड़े वगैरह आप चाहिए तो मंगाओ, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक के मामले में मैं सजेस्ट करूँगा कि नहीं मंगाना चाहिए।
चक की क्वालिटी भी बहुत मस्त है। और यहाँ पर इसके वायर की बात करें तो वायर देखो, इसका इतना सॉफ्ट एंड स्मूथ वायर है। मेरे ख्याल से इसका वायर से आपकी मशीन को बहुत अच्छा परसेंट मिलता है। तो अभी हम मशीन को चला के देखते हैं, उसकी परफॉर्मेंस जानते हैं। ओ भाई, सो यहाँ पर आपको इस तरह से कुछ मशीन चलती है। तो इसकी आप आवाज़ सुन ही रहोगे, ज़्यादा आवाज़ भी नहीं है इस मशीन में। हाँ लिमिट वॉइस है, लेकिन वो इतना तो करेगी मशीन ऑब्वियसली। सो मैं मशीन को चला के भी दिखाऊंगा। और गाइज़ हाँ, मैं एक और बात बता देता हूँ कि अगर आप ये मशीन बिज़नेस में यूज़ करते हो तो मेरे ख्याल से आप गलत कर रहे हो, क्योंकि ये मशीन बिज़नेस के लिए यूज़ नहीं है। अगर आपको बिज़नेस के लिए मशीन यूज़ करनी है तो मेरे ख्याल से मैं सजेस्ट करूँगा या फिर आप लॉन्चिंग के लो, या फिर मैंने जो प्लेनेट पावर का वीडियो बनाया है वो वहाँ पर आई बटन में आता होगा, सो आप वहाँ से मशीन देख सकते हो और उसके बारे में सोच सकते हो लेने के लिए। लेकिन इसको आप बिज़नेस में यूज़ मत करो, ये टेम्परेरीली घर में होल करने के लिए उसके लिए मशीन है। और आप घर में कभी होल करते हो, कुछ एक महीना कुछ ऐसी चीज़ है आपके पास जो आपको लगानी है, तो आप इस मशीन से उतना तो काम कर सकते हो। और गाइस जब भी आप इस मशीन से होल करते हो तो मेरे ख्याल से आप ऐसा लोड मत दो मशीन को, क्योंकि ये छोटी मशीन है, इसमें इतना पावर नहीं होगी, ये आपका लोड बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। ये जिस तरह से होल करते हो उसको उस तरह से होल करने देना चाहिए। ऐसी मैं इसकी बात नहीं कर रहा हूँ, आप चाहे कोई भी मशीन लो उसको अपने हिसाब से काम करना देना चाहिए। क्योंकि गाइस देखो मशीन है, अगर आप पे कोई लोड डालेगा तो ऑब्वियसली आप भी मतलब परेशान हो जाओगे, तो फिर मशीन भी परेशान हो जाएगी, तो आपका नुकसान तो ऑब्वियसली करेगी। इसका वायर मैं दिखा देता हूँ कितना बड़ा है। सो यहाँ पर इसका 2-2.5 मीटर वायर है। यहाँ पर कुछ इतना बड़ा वायर आता है आपको, तो मेरे ख्याल से बहुत हो गया इतना बड़ा वायर। बस ये मशीन आपको कहाँ से लेनी है मैं आपको बता देता हूँ, कहाँ से परचेस करना है। अगर आपको ये मशीन परचेस करनी है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी है, आप वहाँ से जाके इस मशीन को बाय कर सकते हो। और यहाँ पर मैं नंबर भी दे दिया है, सो इस नंबर पे कॉल करके भी आप मशीन के बारे में पूछ सकते हो। इस मशीन के बारे में पूछोगे तो मेरे ख्याल से और भी अच्छा डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। सो ये मेरे ख्याल से बेस्ट डील होगी, आपको 900 में हॉर्स किंग की मशीन मिल रही है, तो आपको क्या ही चाहिए। तो फटाफट से जाओ ये मशीन को बाय करो, और ये घर पे आपके होनी चाहिए गाइस, क्योंकि कभी भी काम लग सकता है। इस मशीन को यूज़ करो, नेक्स्ट लेवल मशीन है। और इसकी चाबी की बात करता हूँ मैं कि इसकी चाबी किधर लगती है, तो मैं बताता हूँ आपको।
समझो आप ये मशीन अभी समझो बीट टाइट है, मतलब ये इस तरह से आ रहा है, सो मतलब बीट टाइट है और इसको अभी खोलना है। तो आप ऑब्वियसली खोलोगे किस तरह, इस तरह घुमाओगे तो खुलेगा। सो आपको इस तरह से घुमाओ और इसको साइड में रख दो तो ये खुल जाएगा। आप देख रहे हो होल खुल रहा है। सो ये खुल गया। और इसमें बता देता हूँ कि लास्ट 10 mm तक बीट लगता है और मैं बताता हूँ वो बीट कैसा है। सो मैं ये बीट लाया हूँ, मैं आपको बता देता हूँ मैं कितने बीट लाया हूँ। ये वुड के लिए, एल्यूमिनियम स्टील उसके लिए ये बीट है। और मैं आपको बता देता हूँ कि वुड में और स्टील में एक ही वो बीट चलता है। और अगर आप वॉल में वगैरह होल करना चाहते हो तो इन सब से मत करना, क्योंकि वॉल का जो बीट है वो अलग आता है, उस पर डायमंड आता है, इस पर डायमंड नहीं, आप जैसे कि देख रहे होगे तो। और मैं आपको कंक्रीट का बीट दिखाता हूँ वो किस तरह आता है। यहाँ पर आप इतने छोटे छोटे भी वुड में बीट यूज़ कर सकते हो। है अपना कंक्रीट के लिए स्पेशल, क्योंकि देखो मैं आपको बताता हूँ कंक्रीट में क्या होता है। यहाँ पर आप देख सकते हो डायमंड लगा हुआ है, ये डायमंड लगा हुआ है जो कि कंक्रीट के बीट में स्पेशल आता है। 5 mm का डायमंड बीट है जो कि रेगुलर बीट रहता है, मतलब ये आपको हर जगह यूज़ होता है 5 mm का। और अगर आप वुड में रेगुलर बीट की बात कर रहे हो तो मैं आपको वो भी बताता हूँ वुड में कौन सा रेगुलर बीट रहता है। तो ये वाला वुड में रेगुलर बीट रहता है, मतलब ये आपको वुड के लिए रहेगा। सो आप ये वुड में यूज़ कर सकते हो रेगुलर। मैं बता देता हूँ आपको, मैंने ये बीट इसलिए लाया, इससे मैं होल वगैरह नहीं करके दिखाऊंगा, मैं सिर्फ ये इसलिए लाया ताकि मैं आपको अच्छे से समझा सकूँ कि मैक्सिमम इतना बीट आपके इस ड्रिल में लगेगा और ना ही उससे ज़्यादा बड़ा लगेगा। इतना छोटा बीट जो है वो इस ड्रिल में लगेगा। फिर आपको इससे भी बड़े बड़े बीट आते हैं तो वो उसके लिए आपको बड़ी मशीन लेनी पड़ेगी जो कि 13 mm की आती है। गाइस आपको और किस पे वीडियो चाहिए तो उसके लिए आप कमेंट कर सकते हो, मैं आपके लिए कोशिश करूँगा कि वैसा प्रोडक्ट लाऊँ। सो अभी मैं इसको लगा के दिखाता हूँ कि ये किस तरह लगाना है आपको। सो सबसे पहले आपको जो चक का अंदर का स्ट्रेचेस है वो आपको एकदम अच्छे से खोल देना है और इस तरह कुछ ये टाइट होगा। अभी आपका बीट जो है वो निकलेगा नहीं। और फिर चला के दिखाता हूँ। सो गाइस अगर आप मशीन शॉप से ले रहे हो तो मेरे ख्याल से आप अच्छे से देख के लो, क्योंकि कभी कभी ये चक जो है वो आउट रहता है या फिर बीट भी आउट रह सकता है। तो अच्छे से देख के लो, कुछ आउट होना नहीं चाहिए। जैसे कि अभी ये मशीन है, ये बिल्कुल आउट नहीं, एकदम स्थिर है, एकदम स्ट्रेट मशीन है। इसको खोलने के लिए वापस से आपको चाबी की यूज़ होगी। सो सो ये बहुत ही ईजी है। तो मेरे ख्याल से गाइस आपको ये मशीन परचेस करनी है तो आप, मैं रिकमेंड करूँगा कि आप अपने शॉप पे ये मशीन अवेलेबल है और ये आप बाय कर सकते हो। और ये मेरे ख्याल से घर पे बहुत कंपलसरी मशीन है गाइस। ये मतलब अपने घर पे एक ड्रिल मशीन तो होनी चाहिए, चाहे वो कोई सी भी हो। लेकिन मैं बोल रहा हूँ कि आप घर में यूज़ करने के लिए कॉम्पैक्ट ड्रिल मशीन बहुत बेस्ट है। वो मेरा कहने का मतलब कि आप ये मशीन अपने घर पे रखो। गाइस मैं आपको होल करके दिखाता हूँ वुड में कि आप किस तरह से इसको यूज़ कर सकते हो।
तो अभी मैं ड्रिल मशीन में बीट लगा देता हूँ, फिर हम होल करते हैं इससे।